राम मंदिर को लेके एक फिर से आंदोलन बन रहा और उसी वक्त इस पिक्चर का आना, क्या ये संयोग कहा जाएगा या कोई तैयारी थी पहले से?
एक तो मैं बताऊं कि उपन्यास में राम मंदिर का उल्लेख है, जुलूस नहीं है राम मंदिर का। और दूसरे ये कि जो पिक्चर रिलीज हुई है वह एक संयोगवश है। राम मंदिर के आंदोलनकारी चाहे तो भुना सकते हैं इस आंदोलन को, मंशा ऐसी नहीं रही है। हाँ, ये जरूर है कि निर्माता की रुचि उससे हो सकती है उस तरह की, और या निर्देशक की दिलचस्पी हो सकती है उसमें, हाँ, लेकिन स्क्रिप्ट यानी जो उपन्यास है उसमें और फिल्म में दो चीज़ें मान के चलिए आप। उपन्यास लेखक का होता है, फिल्म निर्देशक की होती है। बातें हम हमारी हो सकती हैं, दृश्य तो निर्देशक के होंगे, इतना उसे हक है। मैं उस पर अंकुश भी नहीं लगा सकता, क्योंकि यह करते हुए बराबर वो दर्शकों को ध्यान में रखता है फिल्म का निर्माण करते समय कि जो लागत लग रही है वो कम से कम वसूल हो। तो अगर आप उपन्यास को फिल्म से मिलाएंगे तो दोनों के बीच फर्क दिखेंगे आप। बल्कि ये कहना चाहिए कि उपन्यास में तो प्रतिवाद का स्वर ज़्यादा तीखा है। मंदिर निर्माण के विरोध के स्वर में कई स्वर मिलते हैं और वह पात्र ज़्यादा बोलते हैं उसके खिलाफ, पक्ष में नहीं है। लेकिन फिल्म में ऐसा नहीं हो सका है। मजबूरी रही होगी कोई निर्देशक।
तो माना माना जाए कि उपन्यास के साथ पूरी तरह से जो निर्देशक थे उन्होंने तल्लीनता से काम किया है, पूरी चीज़ें सामने आई उपन्यास की।
देखिए, एक चीज़ मैं बता दूं, जो फिल्म का आधार बनाया है उन्होंने एक कहानी को बनाया है। कहानी है धर्मनाथ शास्त्री की। कहानी का नाम है पांडे कौन कुमत तुम्हें लागी। कुमत की बात की जाती है वहाँ पांडे की।
तो धर्मनाथ शास्त्री के प्रसंग में राम मंदिर का तो उल्लेख भी नहीं है, यह उल्लेख है उपन्यास में, और उपन्यास के केवल एक परिच्छेद में जहाँ प्रतिवाद होता है। अयोध्या में जुलूस निकलता है, विध्वंस होना होता है और अस्सी से लोग जाते हैं, ब्राह्मणों का मोहल्ला है, वहाँ से जाते हैं लोग। यह प्रसंग आता है सिर्फ, लेकिन उसमें विरोधी स्वर ज़्यादा है। तो अब मैं बताऊं कि चंद्र प्रकाश जी के दिमाग में इस पर बात आई कैसे फिल्म बनाने की। ध्यान में रखिए आप कि बहुत पहले तीसरी कसम एक फिल्म बन चुकी है फणीश्वरनाथ रेणु की कहानी पर। बीच के वर्षों में किसी ने साहस नहीं किया साहित्य को छूने का। किसी साहित्यिक कृति पर, उपन्यास पर, कहानी पर फिल्म बनाने की बात किसी के दिमाग में नहीं आई थी। इतने लंबे अंतराल के बाद चंद्र प्रकाश जी के दिमाग में ये बात आई कि जब हमारा साहित्य इतना समृद्ध है, और हमारा ही क्यों, हिंदी साहित्य ही नहीं, पूरा भारतीय साहित्य जब इतना समृद्ध है कहानी उपन्यास के मामले में, तो लोग पटकथा लिखवाते क्यों हैं? साहित्य प्रेम, प्रेमी आदमी है वो, बहुत सुपठित, संस्कृत साहित्य के मर्मज्ञ, उनके पिता संस्कृत के संस्कृत के प्रोफेसर रहे हैं और खुद बहुत पढ़े लिखे आदमी है वो, पुराणों को पढ़ा है, उपनिषदों को पढ़ा है, काव्य शास्त्र पढ़ पढ़ा है उन्होंने, तो ये सब पढ़े हुए आदमी थे वो। और इसी बात को ध्यान में रखते हुए पिंजर नाम की फिल्म बनाई थी जो अमृता प्रीतम के उपन्यास पर आधारित है। उनकी ये जिद थी कि साहित्यिक कृति पर फिल्म बननी चाहिए और सफल होनी चाहिए ताकि दूसरे जो निर्देशक हैं उनका आकर्षण बढ़े साहित्य के प्रति। उपन्यासों कहानियों पर फिल्म बनाने के बारे में सोचें।
मतलब लगता है कि अब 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 जो ये मोहल्ला अस्सी रिलीज हुई है उसके बाद साहित्य के प्रति जो दूसरे निर्देशक हैं उनकी रुचि भी अब बदलेगी,
आकर्षण बढ़ना चाहिए, क्योंकि थोड़े बदल अगर चेंज, थोड़े बहुत चेंज करने की जरूरत पड़ती है, हाँ, तो वो निर्देशक का अपना अधिकार है जिसे हम रोक नहीं सकते और रोकना भी नहीं चाहिए, क्योंकि मेरे सामने पाठक होते हैं और उसके सामने सीधे दर्शक होते हैं।
चंद्र प्रकाश जी ने पूरा न्याय किया है इस पूरी पिक्चर अपने उपन्यास के साथ।
अधिकतम जितना वो कर सकते थे उन्होंने किया। बाकी कुछ चीज़ें हैं जिनसे मेरा मतभेद हो सकता है, जैसे राम मंदिर की बात है या ज़रूरत से ज़्यादा की बात है या हर हर महादेव की बात है, ये थोड़ा अतिरेक जैसा मुझे लगता है। हाँ, कि इतना नहीं होना चाहिए था, लेकिन अब वे अच्छा समझते होंगे दर्शकों के लिए।